कि मैं यूटूब चैनल एन स्केडमियोग मैं अज्य कुमार आज आप लोगों के लिए एक और नहीं थोर्म लेकर आयों अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए और बैल आइजन को दबाए सब्सक्राइब करना है तो हमें इन दोनों सेट्स को अगर इक प्रू करना है तो इन दोनों को एक दूसरे के अंदर गांटेने इक्वल करांगे हमारे सबसे पहला हमारे स्बसक्राइब और इसके अंदर के निए को जाएगा हमारी यह सबसे क्रेंटी P अगर ऐसा हम प्रू। कर देते हैं हम बहुत है यह दोनों हमारे पास क्या हो जाएगे यह सभी को कराना है साथ को डूसरे से के अंदर कर वाना है मालनो वी को हमें एक इंदर कराना है क्या अचैनल काम क्या लेया शांजडिस यहां थाएंगेंगे इस सैप का सभी किस भी निगा हमारा मालिका खत्रव हैं A-B intersection C के अंदर belong कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास की X belong करेगा A के अंदर and X does not belong to B intersection C होगे सरी यह कहां से आ गया हमारे पास तो जब हमने क्या था difference of two sets किये थे क्या क्या था हमने difference of two sets वहां पर बताया था कि हमारे पास की statement होती है कि X इस set के अंदर वे elements आएंगे such that X belongs to A and X does not belong to B यह हमारे पास है define किया था हमने A-B को हमने वहीं use किया है क्या क्या है यह हमारा क्या है B है यहां पर हमारा क्या है minus का sign है यानि A में सी ही set हमारा क्या हो रहा है तो जो एक्स element होगा यह के अंदर होगा लेकि एक्स जो elements हो हमारा B intersection C के अंदर नहीं होगा इसके बाद जो important हमारा जिमार्क है वह है कि X does not belong to B intersection C लेकर आपकी X हमारा belong नहीं करता है B intersection C के अंदर अगर X belong कर रहा है B intersection C के अंदर तो इन दोनों का हमारे पास मतलब है वह different different है देखो हम क्याता है कि X अगर belong कर रहा है Section B इसका मतलब क्या वो दोनों के अंदर है X हमारा A के अंदर भी है and X हमारा C के अंदर भी है अगर दोनों के अंदर है तो दोनों के intersection के अंदर होगा लेकिन यहाल पर क्या कै겠어 X does not belonging to A intersection यानि कि वही union वाड़ा हो गया कि अगर A के अंदर भी नहीं हुआ तो इन दोनों की intersection के अंदर नहीं होगा इसका मतलब हमारे पास क्या होगा कि X does not belongs to B और X does not belongs to C अगर X A के अंदर B के अंदर नहीं हुआ तो इसके intersection के अंदर भी नहीं होगा यहां पर हमने end का उसके फिर्सेक्षर है यहां पर कहां लगेगा और कैसे लगेगा आपको और यह नहीं होगा इसके बाद हमारा एकस एक के अंदर बिलोंग कर रहा है एक्स डजनोट बिलोंग टुब एक स्टेटमेंट तो हमारे पास यह हो जाएगी और एकस हमारा एक स्टेटमेंट बिलोंग टुब टू थी तो फिर बही ए- बाली प्रोपर्टी लगाएंगी ए- माइनस बी मिलेगा और x a के अंदर है लेकिन c के अंदर नहीं है तो यहां से हमें क्या मिलेगा a-c मिलेगा ठीक है क्या मिलेगा c अब यह कह रहा है कि x जो हमारा है वह a-b और x a-c के अंदर है और का मतलब क्या कर इन दोनों में से एक के अंदर भी होगा तो यहां से हमारा X जो होग वो A- B- A-C के अंदर होगा हम X लेकर किसके अंदर चले थे A-B in cmc के अंदर हम लेकर चले थे लेकिन हमारा आ कहा गया A-B union A-C के अंदर आगा इसका मतलब कि यारी इसके अंदर जितने भी elements होगे सभी के सभी हमारे इस given set के अंदर होगे इसके मेंबर होंगे अगर ऐसा है तो यह हमारा कंटेन हो जाएगा A-B intersection C contain या equal होगा A-B union A-C के अंदर हमारा क्या हो जाएगा कंटेन या equal हो जाएगा यह हमारी application फस्ट आ गए दूसरा हमें क्या proof करना है हमें इस सेट का element मारके चलना है और proof किसके उन्दर कर देंगे किसके अंदर हो हमारा element है तो हम पहरेंगे इसके जितने भी elements और हमेंट हो जाएगा इसके अंदर हो जाएगा कंटेन या इक्वल हो जाएगा तो सबसे पहले हम एक समानने के चलेंगे कि A-B union A-C के अंदर हमारा वो element कया है, present है, तो अगर यहाँ से हमारा union है यहां से हमारा समझ में आगा है चैनल कि हमारा एकस एक अंदर है लेकिन भी के अंदर नहीं है और एकस हमारा एकस एक अंदर उसका एंड जो X है वो डज नोट बिलोंग्स तू B और X डज नोट बिलोंग्स तू C जो X होगा वो नहीं C के अंदर है तो यहां से हमारा कहा मिलेगा कि X जो हमारा है वो A के अंदर होगा जो हमारा एक्स होगा वो नहीं तो B के अंदर है और नहीं C के अंदर है तो इनके इंटर नहीं होगा तो यहां से हमारा एक्स डाज नोट बिलोंग्स तू B इंटर सेक्षन थे हो जाएगा तो यहां से अब फिर हम क्या करतेंगे होई प्रोपर्टी लगा देंगे कौन सी डिफ्रेंश ओफ टूसेट वाली कि एक्स एक इंदर इसके अंदर नहीं है एक्स जो हमारा होगा वह यहां से इसके जितने भी हमारे पास एलिमेंट होंगे वह सभी के अंदर क्या रज़ेंट आएगा कि a-b union a-c continue याखल होगा a-b intersection c यह हमारा क्या होजाएगा equation second आगए तो यह हमारी first equation भी true हो कोई कि second भी अगर यह दोनों हो जाती है तो हमारे पास जो statement थी यह क्या होगी हो जाएगा हमारा a-b union a-c equal हो जाएगा तो आज का लेक्चर हमारा यहीं पर समापत होता है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe ने किया तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि मैं जब भी कोई नहीं वीडियो अप्लो घ्लियक फार करना चाते हैं इसके दो ख़रता कि अधा हमारी फ्री लेक्टर का फाइदा उठा सकते हैं आने वाला चौन होता है कुछ एकजांब्स अब कुछ थोर्म और डिस्कस करने वाले हैं तो आने तक बाए